समझते हैं क्या है United Nation Framework Convention on Climate Change UNFCCC। इसको हिंदी में बोलते हैं जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन। आपको बताया था जो अर्थ सम्मेलन हुआ था, पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, वहां पर तीन मेन रिजल्ट सामने आए थे, उसमें से एक था UNFCCC। स्टार्ट करते हैं। तो ये पहला UNFCCC का फुल फॉर्म क्या है, जो कि आगे बता दिया है, लेकिन फिर भी समझ लें, United Nation Framework Convention on Climate Change, ये है फुल फॉर्म। कब आता है? It is an international environmental treaty, एक संधि है। कब आई? 1992 को, 1992 को। कब? Earth Summit में। वो क्या थी? यूएनसीईडी, आपको बताया था जब मैंने Earth Summit का वीडियो बनाया है, ठीक है ना। Earth Summit का दूसरा नाम था UNCED, United Nation Conference on Environment and Development, इसी को बोलते हैं Earth Summit. और ये कहाँ हुई थी? रियो में, ठीक है ना, Brazil के रियो सिटी में एक अर्थ सम्मेलन होता है, पृथ्वी सम्मेलन होता है। उसका एक दूसरा नाम यूएनसीईडी था, जहां पर सामने आती है UNFCCC। अब बात आती है इसका सचिवालय कहाँ पर है, किसका? UNFCCC का। इसका सचिवालय है Germany के Bonn शहर में, ओके। और इसका जो हेड है वो होता है Executive Secretary, ठीक है ना। इसको नियुक्त कौन करता है? जो यूनाइटेड नेशन का जो चीफ होता है ना, इसको बोलते हैं यूनाइटेड नेशन Secretary-General, उस वही नियुक्त करता है इसके हेड को। कौन? Executive Secretary को। तो आपको याद क्या रखना है कि कब ये सामने आई, ओके। इसके अलावा इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है Germany के Bonn शहर में है। आप समझते हैं इसका मेन गोल क्या है। The goal of the UNFCCC is to stabilize greenhouse gas concentration in the atmosphere at the level that will prevent dangerous human interference with the climate system. तो ग्रीन हाउस गैस का जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है ना। फॉसिल फ्यूल जला रहे हैं, जो जीवाश्म ईंधन जला रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, धीरे धीरे कुछ मीथेन भी बहुत ज़्यादा उत्सर्जित हो रहा है, ठीक है ना। और भी जो ग्रीन हाउस गैसें, कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसें उत्सर्जित हो रही हैं, जिससे क्या हो रहा है कि उसको रोकना है, इस कंसंट्रेशन को स्टेबलाइज कर देना है जो बढ़ता जा रहा है, ठीक है ना, कि कम से कम जो हमारा क्लाइमेट सिस्टम है उसको कंट्रोल, एक कहते हैं ना, बदलने से बचाया जा सके, ओके। तो ये करता क्या है, UNFCCC sets out framework for international cooperation to combat climate change and adapt to its impact. ये कुल मिला के कुछ रूल्स बनाता है, कुछ फ्रेमवर्क्स तैयार करता है, ठीक है ना। वो फ्रेमवर्क्स क्या होते हैं कि चूंकि एक UNFCCC एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, तो जो पूरी दुनिया के जो देश हैं वो सब बैठते हैं, फिर एक फ्रेमवर्क बनता है, ठीक है ना।
फ्रेमवर्क के बाद क्या होता है, ये उसमें ये डिसाइड किया जाता है कि किस तरीके से हमें climate change से खुद को बचाना है या climate change होने से बचाना है। Okay, currently there are 198 parties, इस वक्त लगभग एक सौ अट्ठानवे पार्टी हैं। ओके, जिसमें से वन नाइन्टी, एक सौ सत्तानवे स्टेट्स हैं और एक रीजनल इकोनॉमिक इंटर इंटीग्रेशन ऑर्गेनाइजेशन है। सीधी सीधी बात बोलें तो यूरोपियन यूनियन, ठीक है ना, एक सौ सत्तानवे देश हैं और यूरोपियन यूनियन शामिल हैं। तो टोटल कितनी पार्टी हो गई, 198 पार्टी हैं जो शामिल हैं इसमें। ओके, अब इसका जो कहते हैं parties to the convention meet, ये जो कन्वेंशन है इसकी जो सारी पार्टियां हैं, ठीक है ना, ये सारी पार्टियां हैं, सारे देश, साथ में यूरोपियन यूनियन, ये हर सालाना ये मिलता है, ठीक है ना। इसी को बोलते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। जब ये सारी पार्टियां मिलती हैं तो उसको बोलते हैं कॉप। ओके, इसके बाद जो भी प्रोग्रेस हो रही होती है, assess progress in dealing with climate change, ठीक है ना, negotiate and adopt new legal instrument, set targets for reducing green house gas emission. ये पार्टी बैठती हैं, फिर देखती हैं क्या क्या प्रोग्रेस हुई है climate change को रोकने के लिए, क्या कुछ और लीगल इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत है, क्या कुछ और कानून या नियम बनाने की ज़रूरत है, साथ में नए टारगेट भी सेट करती हैं। जब भी ये मिलती हैं तो यही सब काम करती हैं, ठीक है ना। आगे समझ लेते हैं कि इसके इससे जुड़े हुए प्रोटोकॉल कौन से हैं, वो बहुत ज़रूरी है। UNFCCC से जुड़ा हुआ पहला प्रोटोकॉल है जिसका नाम है क्योटो प्रोटोकॉल। ये आया था उन्नीस सौ सत्तानवे को, ठीक है ना। ये भी एक लीगली बाइंडिंग टारगेट सेट करता था, किस पर, डेवलप्ड कंट्रीज को, कि वो अपने ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन कम करें। ओके, क्योंकि ग्रीन हाउस गैस का जो उत्सर्जन था उस वक्त अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो डेवलप्ड कंट्रीज थी वही कर रही थी, तो उन पर ये आरोपित करता था, ठीक है ना, नियम कि आप अपने ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन कम करो। तो ये था हमारा क्योटो प्रोटोकॉल जो सबसे पहले मेन एग्रीमेंट हमारे सामने आता है। इसके बाद आता है मराका, मराकेश एकॉर्ड, ठीक है ना। This is a set of agreements and decision adopt at United Nation climate change conference, कुल मिला के बोले UNFCCC में। कब सामने आया था मराकेश एकॉर्ड? 2001 में। ये क्या करता है, इस क्योटो प्रोटोकॉल को इंप्लीमेंट करने के लिए रूल्स कुछ होने चाहिए, ये रूल्स को क्लेरिफाई करता है, ठीक है ना। मराकेश 2008 में फिर से सब बैठते हैं पार्टियां और रूल्स बनाती हैं कि इस क्योटो, क्योटो प्रोटोकॉल को कैसे इंप्लीमेंट करना है, किस तरीके से क्लीन डेवलपमेंट को आगे बढ़ाना है। क्लीन डेवलपमेंट बोले तो जिससे कि प्रदूषण कम हो, climate change को रोका जा सके, और किस तरीके से जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजीज है, ठीक है ना, जैसे कि मान लो एक कंट्री के पास कोई अच्छी टेक्नोलॉजी है जो ग्रीन हाउस गैस को जो इमिशन है, ठीक है, उत्सर्जन है, उसको कम कर सकता है, तो किस तरीके से ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी की जा सकती है, इन सब पर बात करता है मराकेश एकॉर्ड। तो मराकेश एकॉर्ड क्या है, क्योटो प्रोटोकॉल को ठीक से इंप्लीमेंट करने के लिए सामने आया था मराकेश एकॉर्ड। इसके बाद आता है बाली एक्शन प्लान।
बाली एक्शन प्लान ये कब आता है? 2007 में, ठीक है ना। ये बेसिकली क्या था, एक नया रोड मैप, ठीक है ना, एक नया टारगेट सेट करना था, क्योंकि एक तो चल ही रहा था, कौन सा, जो क्योटो वाला है, लेकिन सोचा 2012 के बाद क्या होगा, ओके, तो उसके लिए एक नया रोड मैप बनाना है कि उसके आगे कैसे निपटना है। तो वो रोड मैप के लिए जो क्या नियम होने चाहिए, किस तरीके से क्या चीज़ें तैयार करनी है, वो था हमारा बाली एक्शन प्लान। आगे आता है 2012 में ही क्या, दोहा अमेंडमेंट, ठीक है ना। ये अमेंडमेंट हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल में ही। इस, इसमें किया क्या गया था, जो क्योटो प्रोटोकॉल में जो भी इमिशन के जो टारगेट्स थे, ठीक है ना, वो 2020 तक के लिए बढ़ा दिए गए थे, ओके। यानी कि ये सारी चीज़ें क्योटो प्रोटोकॉल से रिलेटेड हैं, बाली एक्शन प्लान को छोड़ के। बाली एक्शन प्लान आया था बेसिकली जब क्योटो प्रोटोकॉल खत्म हो जाएगा तो फिर कैसे निपटना है, ठीक है ना, उसके लिए एक रोड मैप तैयार करने के लिए। और फाइनली आता है हमारा पेरिस एग्रीमेंट जो 2015 को आता है, ठीक है ना। So this is an international agreement adopted in 2015 under the UNFCCC। ये कुछ टारगेट सेट करता है, इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा वैसे, लेकिन टारगेट है कि जो हमारे जो ग्लोबल जो तापमान बढ़ रहा है उसको डेढ़ डिग्री तक रोक देना है, ठीक है ना। अब जितना भी है उसके आगे डेढ़ डिग्री नहीं बढ़ना चाहिए। अगर अल्टीमेट टारगेट क्या था कि जो प्री इंडस्ट्रियल लेवल है ना उसके तब से अगर जोड़ा जाए तो दो डिग्री से नीचे रोक देना है, ठीक है ना। ये कुछ इसके टारगेट्स थे। पेरिस एग्रीमेंट पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, लेकिन आपको याद ये रखना है कि ये जो थे ना, क्योटो से स्टार्ट हुआ, बाली एक्शन प्लान आया, ठीक है ना, ये जो जितने भी है ये किससे जुड़े हुए हैं, ये सब climate change से जुड़े हुए हैं और UNFCCC के ही इनिशिएटिव हैं, ओके। तो जो पेरिस एग्रीमेंट भी है वो भी UNFCCC से जुड़ा हुआ है। तो आपको एक वीडियो में मैंने सारी चीज़ें बता दी क्रम से कि किस तरीके से ये डेवलपमेंट हो रहा था, ओके। और पेरिस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। So these protocol and agreements are all aim to aimed at addressing the pressing issue of climate change. ये जितने भी प्रोटोकॉल्स आए, ठीक है ना, जितने भी एग्रीमेंट्स आए, सब किस लिए थे, climate change से निपटने के लिए, okay, and sustainable future of our planet, ठीक है। तो UNFCCC कहाँ से आया ये आपको बता दिया, इसका हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर है वो बता दिया, ठीक है ना, इसका जो चीफ होता है वो कैसे होता है और क्या क्या स्टेप इसने अभी तक लिए हैं climate change से निपटने के लिए वो आपको बता दिए।